पहली बात फ्रेंड्स कि आपको थोड़ी सी हंसी तो आएगी, लेकिन मैक्सिमम लोग ऐसा ही करते हैं, अपने मोबाइल को घर बैठे पासवर्ड को चेंज करते हैं और भूल जाते हैं। तो ये खैर लापरवाही है जो आपको उसका फल मिला है, आपका मोबाइल लॉक हो गया। तो घबराइए नहीं, आपको सर्विस सेंटर तो मैं जाने नहीं दूंगा, आपके पैसों को बचा के रहूंगा। बस इस वीडियो से यदि आपका काम हो जाए तो कम से कम वीडियो को आप लाइक तो कर सकते हैं, सब्सक्राइब करना ना करना वो तो आपके इंटरेस्ट के ऊपर है, लेकिन लाइक करना तो मैं हक से आपको बोल सकता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा यदि आपका काम हो जाएगा तो, नहीं होगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो खैर मैं इस वीडियो में क्या बताने वाला हूँ, आपने थंबनेल को तो देखा होगा, फिर भी मैं यहाँ पे रिपीट कर देता हूँ। आप बिना कंप्यूटर के घर बैठे बिना किसी डेटा लॉस्ट के अपने किसी भी एंड्रॉयड को आप अनलॉक कर सकते हैं। उसके पासवर्ड को आप यदि भूल गए हैं तो उसे आप रीसेट कर सकते हैं। जी हाँ, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आप इसे सीख पाएंगे। यदि आपने एक सेकेंड के लिए भी इस वीडियो को स्किप किया तो सॉरी दोस्तों, हो सकता है आपका ये काम ना हो, आपका मोबाइल अनलॉक ना हो। तो एक एक सेकेंड आपके लिए इंपॉर्टेंट रखता है यदि आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। तो आप बात करते हैं कि आप इसे कैसे अनलॉक करेंगे, वो भी घर बैठे बिना कंप्यूटर। तो सिंपल सा लॉजिक है, जब भी आपका मोबाइल लॉक हो जाए इस तरह का आपका लॉकिंग इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप इसे एक बार ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो आपको यहाँ पे पासवर्ड डालने का जो ऑप्शन है वो आपको मिल जाएगा। अब पासवर्ड तो भैया आपको याद नहीं है और आपने बहुत बार ट्राई भी किया होगा इसमें मैं पासवर्ड डालने का, तो उसके नीचे आपको बस एक ही ऑप्शन दिखेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन आपके पास है भी नहीं जिसे आप ओपन कर पाएंगे, वो है इमरजेंसी कॉल। इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जब आप इसे यहाँ पे क्लिक कर चुके होंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। पहला, यहाँ पे आपको जो इसका नाम है वो है इमरजेंसी कॉल्स ओनली, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सिंपली करना क्या है फ्रेंड्स, ओ सॉरी ये यहाँ पे बंद हो गया था। तो सिंपली आपको यहाँ पे करना क्या है फ्रेंड्स, एक नंबर मैं बता रहा हूँ जिसका इस्तेमाल लोग करते हैं ऑफलाइन मोड के लिए, तो उसे आपको यहाँ पे डालना होगा। वो कोड है star hash nine eight one two five double one and hash. और इस कोड को दोस्तों बोलते हैं ऑफलाइन मोड का कोड। अब इस कोड पे आपको सेवन टाइम कॉल करना है। सिंपली कॉल करने के लिए आप कॉल के बटन को क्लिक करेंगे, कॉल फील्ड को जो मैसेज आ रहा है इसे आप ओके को क्लिक करेंगे और इसे आपको रिपीटेड मोड पे सेवन टाइम करना है, फोर फाइव सिक्स और सेवन। अब इसके बाद क्या, इसके बाद आपको सिंपली इस कोड को हटाना है और आप यहाँ पे जो नोटिफिकेशन पैनल है यहाँ पे आपको चले आना है। अब इस नोटिफिकेशन पैनल पे आपको बहुत सारे शॉर्टकट्स मिल रहे होंगे। इन शॉर्टकट्स में आपको खोजना है फ्लाइट मोड या एयरप्लेन मोड। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एयरप्लेन मोड यहाँ पे सामने में ही आपको दिख रहा है, इसे आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना है इस तरह से। अब इससे हुआ क्या, आपका जो हैंडसेट है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली ऑफलाइन मोड में चला गया और आपके बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन चल रहे थे पहले से, लॉक होने के पहले, वो सारे क्लोज हो चुके हैं। ध्यान से देखिएगा तभी समझ सकते हैं आप। यहाँ पे आपको एक नया नंबर डायल करना है जिसका नाम है मास्टर अनलॉकिंग मोड। उसके लिए यहाँ पे हमें कोड डालना है और वो कोड आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टार हैश एट डबल नाइन और हैश। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि ये हमेशा आपको काम आने वाला है। अब जैसे ही यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन यानी कि हैश को आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके स्मार्टफोन में यहाँ पे इंजीनियर मोड नाम का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे चला आएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इस पेज पे आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस ओपन करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ओपन करना है सॉफ्टवेयर वर्जन, क्लिक करिए, इसे ओपन कीजिए। अब इसके बाद आपको यहाँ पे नंबर दो पे दिख रहा होगा एंड्रॉयड वर्जन, जितना भी आपका यहाँ पे दिखा रहा उतने टाइम आपको इसे क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे इलेवन एंड्रॉयड वर्जन है। आपके स्मार्टफोन में यदि नाइन होगा, टेन होगा, इलेवन होगा, ट्वेल्व होगा, थर्टीन होगा तो आपको उतने बार इसे क्लिक करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ग्यारह लिखा है तो मैं इसे ग्यारह बार क्लिक करूंगा। One two three four five six seven eight nine ten eleven. आपका यदि ट्वेल्व है तो आप ट्वेल्व टाइम क्लिक कर लो, ठीक है। अब इसके बाद आपको इस पेज का काम पूरा हो जाता है तो इसे हम यहाँ पे बैक करेंगे। अब अगले पेज यानी कि जो मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन है नंबर दो, सॉरी जस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन को आपको ऊपर दिखेगा, इसे आपको क्लिक करके ओपन करना है। मैंने इसे ओपन कर लिया। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या कि आपको अगले वाले पेज की तरफ लेके जाएंगे जो कि है device डबिंग का। अब इस device डबिंग के पेज पे आपको सिंपली जाना है जायरोस्कोप वाले ऑप्शन पे, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसे आपको क्लिक जब करेंगे तो आपको यहाँ पे ग्राफ का ऑप्शन दिखेगा, ग्राफ वाले ऑप्शन को आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक्स, वाई और जेड दो सेंसर्स आपके यहाँ पे आपस में सिंक्रोनाइज हो रहे होंगे। इन्हें आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सेकंड के लिए सिंक्रोनाइज होने देना है। पाँच सेकंड से ज़्यादा हो जाए आराम से इस तरह से बैक आ जाइए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डेटा डिस्प्ले भी दिख रहा होगा नंबर थ्री पे, इसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल डेटा आपको दिखेंगे। इसे आपको बढ़ने देना है कम से कम तीस तक। तीस डेटा जब यहाँ पे आ जाएंगे, थर्टी डेटा, तब तक आपको यहाँ पे बढ़ते जाना है। और अभी आपको वेट करना जब तक यहाँ पे तीस ना आ जाए, तीस मान। अब देख सकते हैं आप, आपका यहाँ पे तीस और तीस से ज़्यादा भी आ गया है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मिनिमम आपको तीस तक आने देना है। जब आपका तीस तक आ जाए बैक आइए। अब सिंपली बैक आइए और चले जाइए सबसे लास्ट वाले अदर वाले पेज पे। अब इस अदर वाले पेज पे ही आपको सारा गेम करना है, यानी कि सारे मेन मेथड्स अप्लाई करने हैं। आपका जो पासवर्ड है वो यहीं पे रीसेट होगा, उसका प्री जो, जो उसका प्रिपरेशन था वो हमने ऑलरेडी कर लिया है। इतनी इतनी तैयारियों को करने के बाद अब आपको यहाँ पे सिर्फ दो स्टेप लेने और आपका स्मार्टफोन सक्सेसफुली अनलॉक हो जाएगा। करना क्या है, मेन बूट वर्जन जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, आपका चाहे कुछ भी हो, हो सकता है आपका यहाँ पे नाम आ रहा होगा डेटाबेस वर्जन या मेन बूट वर्जन, दोनों में से कोई भी है, सिंपली आप उसे यहाँ पे नाइन टाइम क्लिक करेंगे।
One two three four five six seven eight nine. अब नाइन टाइम क्लिक करने के बाद आपको सिर्फ एक ऑप्शन जिसका नाम है की स्टेटस, इसे आप क्लिक करके ओपन करेंगे। जैसे ही इसे ओपन करेंगे आपके स्मार्टफोन का सारा पिन, pattern, password, फिंगरप्रिंट और फेस लॉक रीसेट हो चुका है। जी हाँ, बस आपको इसे क्रॉस वेरीफाई करना है। आप पहले तो यहाँ पे ये देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। जितने भी की हैं वो सारे पास हैं। की का मतलब क्या होता है? चाबी। पास का मतलब होता है कि वो खुल चुका, यानी कि अब आपका हैंडसेट सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है। बस क्रॉस वेरीफाई करेंगे, सिंपली होम, होम बटन को क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा ये हैंडसेट सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है। इस तरह से आप दुनिया के किसी भी एंड्रॉयड को घर बैठे अनलॉक कर पाएंगे। यदि आपका हैंडसेट अभी भी अनलॉक नहीं हुआ है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए हमें ज्वाइन करें। जैसे ही आप हमें ज्वाइन करेंगे हमारे टीम मेंबर आपके व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करके आपके हैंडसेट को पाँच मिनट के अंदर गारंटी के साथ अनलॉक करके दे देगी। एक बार ज्वाइन का बटन ट्राई जरूर करें।